जनपद Bareilly के फरीदपुर थाना क्षेत्र में बच्चों का मामूली विवाद बड़ा हो गया। मामला इतना बढ़ गया है कि दोनों पक्षों की तरफ से ताबड़तोड़ फायरिंग होने लगी। दरअसल पूरा मामला मझवा हेतराम का है, जहां बच्चों के आपसी विवाद में उनके परिजन आमने सामने आ गए। फिर दो पक्षों में जमकर फायरिंग हुई। फायरिंग में दोनों तरफ से कई लोग घायल हुए। मौके पर भारी संख्या में पुलिस जाब्ता तैनात किया गया। पुलिस ने घायलों को फरीदपुर के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया।
लेकर विवाद हो गया था, तो दोनों पक्षों में झगड़ा हो गया, दोनों तरफ से पत्थर चल गए। बताया जा रहा कि हवाई फायरिंग भी हुई है एक दो, तो 6 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया, मुकदमा लिखकर विधिक कार्रवाई की जा रही है।
सिस्टर की शादी थी और उन्होंने चढ़ाई कर दी थी, कांटा तलवार भी थे। यहाँ पर देखो, वहाँ पर भी वो एक का नाम कालू है और बुंदन मुजक्किर और समृद्धि हाफिज जी और बेचे।
किसने, किस बात को लेकर लड़ाई हुई थी?
अरे कोई बच्चों बच्चों का कोई कल मैटर हो गया था, उसी चक्कर में हम समझा रहे थे कि कुछ मत, शादी है उसके बाद थोड़ा आप उसमें बात कर लेंगे, मगर वो नहीं माने।
ऐसा सुनने में आया कि गांव के अंदर फायरिंग भी की गई है।
हाँ, फिर बुंदन बेग और मुजक्किर के पास मैंने खुद देखा है।
और ज्यादा जानकारी लेंगे Bareilly से हमारे संवाददाता अभिषेक से। अभिषेक फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। अभिषेक, बच्चों की मामूली कहासुनी इतनी बढ़ गई कि फायरिंग हो गई और दो पक्षों में झगड़ा हो गया और कई जने घायल भी हो गए। क्या कुछ जानकारी है?
जी आपको बता दें, थाना बारदरी क्षेत्र के मझौवा हेतराम गांव में मामूली बच्चों के विवाद में दो पक्षों में जमकर पथराव व फायरिंग हुई, जिसके चलते दोनों पक्षों से कई लोग घायल हो गए। फिलहाल मौके पर पुलिस ने पहुंचकर 6 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पूरे गांव में तनाव को देखते हुए पुलिस बल तैनात कर दिया गया है, जिसके चलते कोई भी अनहोनी, नई कोई घटना न घटित हो।
अभिषेक, इस टाइम लॉकडाउन 5.0 या अनलॉक 1.0 चल रहा है, पुलिस चप्पे चप्पे पर तैनात है, बावजूद उसके कहां से हथियार आए कि फायरिंग तक की नौबत करनी पड़ी?
जी आपको बता दें, वहां पर ये गांव का मामला है और गांव में ये छोटे समुदाय के थोड़े वहां पर रहते हुए हैं। वहां पर दोनों पक्षों में मामूली विवाद हुआ था बच्चों को लेकर, जिन्होंने पकड़ गया कि दोनों पक्षों में पथराव हुआ, फिर लाठी डंडे चले हैं, फिर फायरिंग हुई है। मौके पर पुलिस को जब जानकारी पहुंची तो पुलिस ने मौके पहुंच के मामले को गंभीरता से लिया और फिर तब जाके 6 लोगों की गिरफ्तारी करी। बाकी अन्य लोगों के खिलाफ विधिक कार्रवाई जारी है और कई अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है।
धन्यवाद अभिषेक तमाम जानकारी के लिए।